गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, ये आपका science का चैप्टर सेवन है the plant words. इसमें हम आप लोगों को फ्लावर्स तक पढ़ा चुके थे और अब हम नेक्स्ट पढ़ाने जा रहे हैं a flower consist of the following parts. एक फूल में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं प्लांट में, इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। जिसमें फर्स्ट है आपका pedicle. The pedicle is the stalk of the flower through which the flower is join to the branch. मतलब पेडिकल क्या होता है? पेडिकल वो होता है जो एक फ्लावर को एक किसी ब्रांच से, मतलब किसी पेड़ की डालियों से जोड़े रखता है। आप लोगों ने देखा होगा अगर फूल तोड़िएगा तो फूल के नीचे थोड़ा सा डंठल बचा हुआ रहता है, तो वो स्टॉक जो है फूल को उस डाली से जोड़े हुए रखता है, उसी को हम लोग पेडिकल बोलते हैं। The upper part of the pedicle is generally swollen and is called the thalamus. Thalamus क्या होता है? आप लोगों ने इस पिक्चर में देखिए साइड में, ये जो है मतलब सेलोन पार्ट, मतलब क्या हुआ, जो फूला हुआ पार्ट रहता है। जनरली सब फूल का जो होता है वो पार्ट फूला हुआ रहता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, थैलेमस बोलते हैं। तो पेडिकल क्या होता है आप लोग समझ गए कि कोई भी फूल तोड़िए तो उसके साथ जो डंठल लगा हुआ रहता है पीछे साइड में, वही पेडिकल हुआ। सेकंड है आपका सीपल्स। सीपल्स पार्ट क्या होता है उसके बारे में पढ़ते हैं। The small green leaf like structure on the thalamus are known as the sepals. Thalamus जहाँ पे रहता है, जो सेलन पार्ट होता है, वहाँ पे आपको ग्रीन कलर का रहता है, पत्तियों के तरह बना हुआ स्ट्रक्चर, पत्तियों के स्ट्रक्चर का ही रहता है, जिसको हम लोग सीपल्स बोलते हैं। अगर आ, किसी फ्लावर की बात करें तो सीपल्स और पीटल्स ये दो भाग जरूर होते हैं उसमें। सीपल्स वही हुआ जो सीपल्स ही फ्लावर को सपोर्ट देता है। They protect the flower bud and often acts the support for the petals. ये पीटल्स को सपोर्ट देता है। पीटल्स भाग क्या हुआ, ऊपर का जो रंगीन भाग होता है, किसी फूल की पत्तियां जो होती है बहुत रंगीन, रंग बिरंगी होती है, पीटल्स पार्ट ही जो है बहुत खूबसूरत होता है, तो उसको ये सपोर्ट करता है। The sepals may either be separate from one another और joint together. They form the first circles in a flower. ये क्या पहला सर्कल होता है फ्लावर का, और जो है वो सेपरेटली जो है अलग-अलग कर, जैसे हम अगर सीपल्स को अलग-अलग करें तो अलग हो सकता है, वो सेपरेट हो सकता है, लेकिन वो क्या है अनदर वो ज्वाइन रहता है, टुगेदर रहता है, ज्वाइन टुगेदर रहता है, मतलब एक साथ जुड़ा हुआ रहता है किसमें, तो थैलेमस के साथ, पेडिकल के साथ। आप लोग कोई भी फ्लावर लीजिए, गेंदे सबसे अगर सिंपल एग्जांपल बोले तो आप लोग गेंदे का फूल देखिए, मैरीगोल्ड देखिए, उसमें पीला पीला जो रहता है ऊपर में वो क्या है आपका पीटल्स है, और नीचे जो ग्रीन पार्ट रहता है वो क्या है आपका, यही है सीपल्स। और सीपल्स में आप लोग देखे होंगे कि पत्तियों के आकार का ही बहुत छोटा छोटा रहता है जो एक साथ ज्वाइंट टुगेदर होता है, मतलब सब एक साथ जुड़ा हुआ रहता है। थर्ड नंबर है आपका petals. The petals are brightly coloured leaf like structure present inside the sepals. जैसे अभी बताया कि ये क्या है, ब्राइटली कलर लीफ होता है, मतलब पूरा रंग बिरंगा होता है ये, और ये सीपल्स के इनसाइड होता है, सीपल के साथ जुड़ा हुआ रहता है। They are the most attractive part of a flower. ये जो है सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का, किसी भी फूल का ये अट्रैक्टिव पार्ट है पीटल्स। जैसे गुलाब की पत्तियाँ देखिए तो गुलाब की पंखुड़ियाँ हम लोग लेते हैं, गेंदे की फूल देखिए तो उसकी पंखुड़ियाँ कितनी सुंदर होती है। तो ये पीटल्स होता है, ये अट्रैक्टिव पार्ट होता है। Petals can be different size, shape and colours. और ये जो है पीटल्स है ये बहुत सारे साइजों में होता है, बहुत सारे कलर में होता है, अलग-अलग कलर होते हैं इसके, शेप और साइज अलग होता है। Petals have natural scent in them due to which they smell very nice. Petals also attract insects and help in the process of reproduction. Petals may be either separate from one another or joined together to the to form a tubular bell shaped flower. They form the second circle in the flower. ये पीटल्स होता है, पीटल के बारे में हम पूरा पढ़ चुके हैं और आप लोग भी पहले पढ़िएगा तब समझिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये पीटल्स जो है एक नेचुरल स्केंट है, मतलब ये है कि ऐसा नहीं क्या कि इनको हम लोगों ने बनाया है। आप नेचुरल फ्लावर देख लीजिए या आर्टिफिशियल देख लीजिए, प्लास्टिक से बना हुआ, तो उसमें आपको मतलब स्मेल नहीं हुआ, सेंटेड जैसे एक होता है, हाँ, अगर आप नेचुरली किसी भी फ्लावर को लीजिए तो उसमें सेंट होता है। तो यही है कि petals have naturally scents in them due to which they smell very nice. इसमें क्या होता है, सेंट होता है, ये जो है सेंट है, इससे पहले हम स्केंट पढ़ दिए थे, लेकिन ये सेंट है, जैसे बोलते हैं सेंट लगाते हैं हम लोग, तो वही है कि नेचुरली जो है पीटल्स में ही सेंट होता है। जैसे गुलाब की गुलाब का फूल अगर हम लोग सूंघते हैं तो बहुत अच्छा सुनाई दे, मतलब सूंघने में बहुत अच्छा लगता है, उसका स्मेल बहुत अच्छा होता है। पीटल्स जो है इंसेक्ट्स को भी अट्रैक्ट करता है और इंसेक्ट्स के ही मदद से क्या होता है, ये रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है। और ये कैसे होता है ये भी आप लोगों को बताएंगे। और इसमें है pollination and fruit formation, page number 61 पे है, तो इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। और पीटल्स में भी ये जो है ये भी सेपरेट होता है, अलग-अलग होता है, लेकिन ये क्या होता है ज्वाइन टुगेदर होता है, सब एक साथ रहता है किसमें, तो थैलेमस के साथ ये ज्वाइन टुगेदर होता है, ये जुड़ा रहता है। और ये किसी फ्लावर का सेकंड सर्कल होता है, जैसे फर्स्ट सर्कल क्या होता है थैलेमस होता है, सेकंड सर्कल पीटल्स होते हैं। आज हम लोगों ने पढ़ा पेडिकल, सीपल्स, पीटल्स के बारे में। अगर कोई भी आप लोगों को दिक्कत हो तो, प्रॉब्लम हो तो पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.